दोस्तों, एक बार फिर से भाई भारी लफड़ा कड़ा के ही मानोगे मतलब यहाँ पे हमने यार मंगा लिया है एक और सस्ता Processor. अमेज़न पे बिकते रहते हैं, मैं मंगवाता रहता हूँ रुके बिना। तो यहाँ हमने यार मंगा लिया सिक्स्थ जनरेशन, नाम से लग रहा है सिक्स तो थोड़ा अच्छा होगा, बाकी आज चेक करके पता चलेगा। लास्ट टाइम हमने आई फाइव का सिक्स टेस्ट करा था यार, आई बटन से देख सकते हो। आज मंगा लिया उससे भी सस्ता I three का सिक्स, तो इसको बिल्कुल यार जीपीयू के साथ भी टेस्ट करेंगे। अगेन देखो पंद्रह हजार के आसपास के बिल्ड के अकॉर्डिंग ये पीसी आपका, ये Processor आप बोलो ज्यादा अच्छा रहेगा, ये आपका बेस्ट रहेगा। बाकी यहाँ यूज करके देखते हैं क्या कुछ किस लेवल का काम हो पा रहा है आखिरकार इस पे GTA 5 या माइनक्राफ्ट हो गए या फिर आपकी फ्री फायर, ये सब गेम्स चल भी पा रही है। देखो वैसे तो यार अमेज़न पे Processor ताबड़तोड़ तरीके से फेंके पड़े हैं, मतलब इतने सारे अलग अलग जनरेशन मिल जाएंगे, बट ये सब कुछ डिसेंट है, ट्राई करके देखते हैं। दोस्तों एक चीज मैं पहले क्लियर कट करना चाहता हूँ भाई, मैं आपको बिल्कुल प्रेफरेंस नहीं देता हूँ कि आप ये ओल्ड Processor यूज करो, बट हाँ मेरे को मजा आता है भाई टेस्ट करने में और आप लोग को देखने में भी थोड़ा लगता हुआ ये सब Processor में भी दमखम है। बट अगेन अगर सबसे पहले मैं आपको अनबॉक्सिंग की बात करूँ तो यहाँ सिंपल भाई अमेज़न से हमने जो पैकेट मंगाया फाड़ फूड़ के एक कर दिया और यहाँ अपना मेन यार Processor आ जाता है, फुल एकदम मक्खन मारी तरीके से भाई पैक वैक था। और जैसा नॉर्मल नहीं होता ये सब Processor, वैसे मैं आपको बता दूं रिफर्बिश होते हैं, क्योंकि अब यार इंटेल वाले इन सब Processor को थोड़ी बना रहे होंगे, अब तो फोर्टीन वोर्टीन पे काम कर चल रहा है, तो ये सब यार पुराने ही पड़े रहते हैं, उसको ही रिफर्बिश करके यार यहाँ पे सोल्ड आउट करा जाता है, इसलिए ऐसी पैकिंग है। फैन वैन कुछ मिलता नहीं है। और Processor अपना I three का सिक्स वन डबल जीरो है, सिक्स जनरेशन का रहने वाला है। अगेन I three तो अपना यार ये देखो दो कोर के ही रहते हैं, दो कोर चार थ्रेड, दो कोर सुन के तो मजा नहीं आता, बट हाँ परफॉर्मेंस देखते हैं। बाकी इसके अलावा इसका मदरबोर्ड थोड़ा महंगा मिलेगा, हाँ तीन हजार के आसपास का, क्योंकि यार देखो आप सिक्स जनरेशन यूज कर रहे हो और ये डी डी आर फोर में रैम को भी सपोर्ट करता है, ये अच्छी चीज है। तो हमने यहाँ पे उठाया है जेब्रोनिक्स का H one one zero M two. अब मतलब एम टू मतलब वही अपना M dot two S S D का भी आपको स्लॉट मिलता है। इसके साथ मदरबोर्ड तो आपका टॉप क्लास रेडी है, मतलब उसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मेरे हिसाब से एवरेज छोटा साइज में भी है, जीपीयू भी आप इंस्टॉल कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे अपने को डी डी आर फोर वाली रैम लगाने का ऑप्शन मिलता है। सिक्स जनरेशन में ये चीज अच्छी लगी मेरे को, क्योंकि फोर्थ थर्ड इन सब में हम लोग D D R three use कर रहे थे, फोर तो कम से कम मिनिमम, वैसे अब तो फाइव भी आ गई है, बट फाइव अभी एक तरीके से यार पूरी तरीके से फैली नहीं है, इसलिए मैं बोलूंगा फोर में भी यार काफी बढ़िया है ये। बाकी इसके अलावा इंस्टॉलेशन की बात रही, ये तो काफी ईजी काम है अपने लिए, करते रहते हैं हम लोग, नॉर्मल है। मदरबोर्ड उठाया हमने सबसे पहले, Processor इंस्टॉल बाई, तो यहाँ पे हमने अपना जो सॉकेट है यहाँ पे वन वन फाइव वन सॉकेट यहाँ पे यूज करा गया इंटेल द्वारा, तो इसको हमने सिंपल यहाँ पे ओपन कर दिया और मेन अपना Processor आ जाता है I three का सिक्स वन डबल जीरो, दो हजार के आसपास का ये Processor है और इसको हमने सिंपली यहाँ पे एक सापट तरीके से इसके स्लॉट में मारा खींच के और यहाँ बिठा दिया। साथ में थोड़ा थर्मल पेस्ट भी यार ऐड करना पड़ता है, थर्मल कंडक्टिविटी। ऊपर से मैंने एक इंटेल का चॉकलेटी वाला ही हमारा फैन पड़ा हुआ था, तो ये हमने यहाँ पे यूज करा है। वैसे आप कोई भी फैन यूज कर सकते हो, चल जाएगा, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। साथ ही साथ भाई रैम हमने यहाँ पे सिक्सटीन जीबी यूज कर दी है, क्योंकि आपको कोई परफॉर्मेंस की कमी नहीं रहनी चाहिए। तो इसको सिंपली इसके स्लॉट एकदम सेम भाई डी डी आर फोर वाला, मदरबोर्ड इतना छोटा सा लगता है, पर हाँ ये रैम इंस्टॉल हो जाती है ना तो लगता है कि हाँ कुछ दमखम तो है। बाकी हाँ ये रैम अपनी thirty two hundred मेगा सपोर्ट तो करती है बट ये मदरबोर्ड भाई twenty two six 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 mega तक ही करता है। तो हाँ हम डी डी आर फोर की फुल इफिशियंसी तो यूज नहीं कर पाएंगे, बट चलो जो भी है। इसके अलावा मैंने यहाँ पे एस एस डी यूज करी है एनवीएमई, क्योंकि स्लॉट मिलता है तो छटाछट तरीके से इसको भी हमने स्लॉट में यहाँ पे बिठा दिया है। और ओवरऑल यार पीसी बिल्ड तो ये वीडियो है नहीं, तो इसलिए मैंने आपको पूरा रेडी करके ये देखो ये फर्स्ट लुक आ गया और ये अपना पूरा सेटअप है। छोटा मदरबोर्ड है, इसके लिए आप छोटा कैबिनेट भी लोगे ना तो काफी कूल इनफ रहेगा, क्योंकि साइज थोड़ा कम है, एकदम कमजोर टाइप का है। ठीक है, आप चाहो तो हमारी वेबसाइट से पूरा पीसी बिल्ड, ये प्री बिल्टेड पीसी खरीद सकते हो, नीचे मिल जाएगा। अब दोस्तों टेस्ट वेस्ट करा जाए तो ये सिंपल केस था, मतलब सारा कुछ मैंने आपको क्लियर कट कर दिया, प्रोसेसर एंड एवरीथिंग भाई। अब इसकी परफॉर्मेंस देखते हैं। एक चीज और मैं आपको यार यहाँ गेमिंग टेस्ट भी दिखाऊंगा PC Games का, बट उसके अंदर हम लोग जीपीयू और विदाउट जीपीयू करेंगे तो थोड़ा अच्छा मजा आ पाएगा। शुरू करते हैं सबसे पहले नॉर्मल विंडोज टेस्ट। ये तो देखो सुपर कूल ही रहेगा, आपको एग्जांपल दिखा दूं तो ये देख सकते हो काफी बढ़िया तरीके से विंडोज 10 भी ऐसे आराम से चल रही है। आप 11 भी देखो चलाने की कोशिश कर सकते हो, इस पर ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, बट प्रेफरेंस रहेगा 10 ही चलाओ। बाकी देख रहे हो डेली वर्क की जितनी चीजें होती है, आप ऐप चलाना चाहते हो, वर्ड एक्सेल पीडीएफ ये सब इसके लिए कमाल की चीजें हैं। साथ ही साथ भाई बेसिक स्टूडेंट लेवल का जितना काम होता है सारा हो जाएगा। ये तो हमने देखो, ये जो टेस्ट मैं आपकी स्क्रीन पे भी दिखा रहा हूँ ना, ये मैंने I F three के फोर्थ थर्ड पे टेस्ट करा था, तो ये तो सिक्स जनरेशन है, ये सब ये चीजें आराम से करेगा। बाकी इवन वीडियो वॉचिंग हो गया, इवन मैं तो बोलूंगा फोटोशॉप भी आप यार एक रफली ठीक ठाक एवरेज चला सकते हो, ऐसा प्रॉब्लम नहीं आएगा। बट हाँ प्रीमियर प्रो में दिक्कत जरूर आएगी, क्योंकि वो तो अगेन यार हैवी होता है, उसके अंदर एक्सपोर्ट वेक्सपोर्ट करोगे काफी टाइम लगेगा, इवन वन लेयर से ज्यादा आप एडिटिंग नहीं कर पाओगे। प्रेफरेंस रहता है इन सब प्रोसेसर पे आप ऑनलाइन वीडियो एडिटर ये सब यूज कर सकते हो। बाकी देखा जाए एवरेज आपका बेसिक जितना भी काम होता है ना, डेली पर्पस ऑफिस वर्क हो गया, स्टूडेंट्स के लिए हो गया, या बेसिक जितना होता है सब कुछ ये निपटा सकता है, इतना तो कैपेबल है। बाकी अब बात करते हैं भाई गेमिंग की, जिसमें इसकी लग गई पूरी तरीके से। सबसे पहले मैंने इस पर एंड्रॉइड गेम्स अगेन टेस्ट करी, मैंने यहाँ पे फ्री फायर चलाई और वो आराम से चल रही थी। अगेन देखो फ्री फायर में भी ना थोड़ा थोड़ा एक स्मूथनेस जो होती है ना वो कम थी एज कंपेयर टू मैंने जितने भी प्रोसेसर अभी तक टेस्ट करे उनसे अगर बोलूँ तो काफी यार थोड़ा सा तो अंतर, बहुत बड़े वाला अंतर मैं तो बोलूंगा यहाँ पे देखने को दिख रहा था। और वही थोड़ा सा जो लैग टाइप का रहता है, ऐसा आपको एक्सपीरियंस नहीं होगा मेरे हिसाब से तो, मतलब आप खेलोगे रेगुलर। यहाँ पे मैंने खुद खेला, दो तीन किल कर दिए, ऐसे नूब प्लेयर है हम, बट पता नहीं कैसे हो गया, मतलब ठीक ठाक एवरेज चल रही थी। बाकी अगर बात करूँ यार आपकी बीजीएमआई की तो वो चल, चल जाएगी, बट वहां पे फ्रेम ड्रॉप के चांसेस हमेशा बने रहेंगे। Same for call of duty, उसको भी आप लो सेटिंग पे चला तो जरूर दोगे, बट वही है थोड़ी से वही है ना, कभी कभार एफपीएस एकदम से ड्रॉप या फ्रेम स्टक हो सकता है। तो ये कुछ सीन था भाई एंड्रॉइड गेमिंग का, मतलब एंड्रॉइड ऐप गेम्स आप आराम से खेल सकते हो। थोड़ी सी प्रॉब्लम कहीं कहीं पे अराइव होगी तो इसके लिए यही है कि आप एंड्रॉइड ओएस यूज कर सकते हो, वो काफी हद तक सॉल्व कर देंगे। ये कुछ तरीका था। अब बात करते हैं PC Games की, ये है थोड़ा बर्बाद कर देने वाला है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने gta 5 ही टेस्ट करी और यहाँ पे आप देख रहे होगे 10 एफपीएस आ रहे हैं भाई, मैं तो डूब मरूंगा इतना लेके। कंप्यूटर को लिया साथ में समुद्र में कूद गए, मतलब ये क्या देख लिया भाई, 10 एफपीएस बिल्कुल ही एकदम बेकार, क्योंकि ये टेन एटी में मैं भाई गेम खेल रहा था जी टी ए फाइव, इस कारण इसके प्रोसेसर बर्बाद हो गया, इसकी ज़िंदगी खराब हो गई थी। बाकी फिर मैंने इसको कम कर दिया, लाइक 800 इंटू सिक्स हंड्रेड जो मैं बताता हूँ सबसे बेकार पिक्सल होते हैं, उस पर एकदम लोएस्ट सेटिंग पे जब जी टी ए फाइव चलाई तब भी भाई चौबीस पच्चीस एफ पी एस आ रहे थे। देख रहे हो इस प्रोसेसर के हालात, मतलब है खराब भाई। अठारह सौ में यही सब मिलता है भाई। तो ये कुछ गेमिंग का सीन था जी टी ए फाइव का। बाकी वही अगर आप माइनक्राफ्ट देखो तो उसके भी हालत कुछ पंचर टाइप के ही थे भाई, ऐसे ही तीस थर्टी फाइव एफ पी एस के आसपास ही आ रहा था, एक एवरेज बोलूंगा। अगेन अगर विदाउट जीपीयू आप यूज करने जा रहे हो तो ये बर्बादी का कारण है, मतलब हाँ अभी तक कोई यूज कर रहा है तो ऐसी ही गेमिंग हो पाएगी। बट हाँ अगर हम जीपीयू ऐड करते हैं तो थोड़ी सी परिवर्तन यहाँ पे हो जाएगा। और यहाँ आप सबसे पहले देखो जी टी ए फाइव को, again ten eighty P at normal setting game खेल रहे हैं और वही अपना चालीस के आसपास एफ पी एस पहुंच गए। अगेन साठ मिलते तो बहुत ही अच्छा रहता, फन आ जाता, बट जिस अमाउंट का ये प्रोसेसर है। अच्छा जीपीयू मैंने यहाँ पे आर एक्स फाइव फिफ्टी यूज़ करा है, ये एक डिसेंट छः सात हज़ार का जीपीयू है। अगर आप इसको पेयर कर देते हो ऐसे दो तीन हज़ार के अपने प्रोसेसर के साथ, तब भी परफॉर्मेंस इस लेवल की मिल जाती है। That's nice, that's nice, I am quite interested. ये तो मजेदार चीज लगी भाई। बाकी हाँ ये एफपीएस और आते तो और बढ़िया था, बट टेन एटी पी पे यही रहेगा। साथ ही साथ माइनक्राफ्ट में भी देखा तो वहाँ तो सिक्स सिक्सटी एफपीएस प्लस ही आराम से यार गेम चल रही थी, ऐसा जितनी प्रॉब्लम नहीं आ रही थी। बट कभी कभार एकदम से पता नहीं ड्रॉप क्यों होता है, शायद ये प्रोसेसर के साथ जो भी रहे, बट हाँ ठीक है, अगर जीपीयू लग जाए तो ऐसे प्रोसेसर पे भी थोड़ी बहुत गेमिंग हो सकती है। यहाँ लेटेस्ट गेम लाइक वैलोरेंट ये सब चलाने का फायदा नहीं है, हाँ चल तो जाएगी, इन सम केसेस हो सकता है वर्क कर जाए, बट एफपीएस कम आएंगे। शायद वैलोरेंट आपकी तब भी चालीस पचास एफपीएस चल जाए, बट ये सब गेम्स ऐसी है भाई जहां एफपीएस चाहिए होते हैं, क्योंकि आप खेल रहे हो बिल्कुल लड़ाई झगड़े वाली सीन है, ठीक है, चल जाएगी। ऐसे बहुत सारी गेम्स है जो चल जाएगी, बट लो एफपीएस में चलेंगी विथ जीपीयू, विदाउट तो बर्बादी हो जाएगा पूरा, फिर तो एकदम लो पे आपको खेलना पड़ेगा। बाकी ये कुछ सीन था, मैं वैसे आपको प्रेफरेंस बिल्कुल नहीं देता है प्रोसेसर की। अगर आप सोच रहे हो इसको अभी आपके पास बजट कम है, बट कल को आप आई फाइव में अपग्रेड कर लोगे सिक्स जनरेशन में विथ जीपीयू, तो आज सोचा जा सकता है अभी के लिए। मतलब इससे अच्छा तो भाई आई फाइव का सिक्स आप एक बार नोटिस करना, वो भी अच्छा है, उस पर हमने बिल्ड भी बना रखा है, आई बटन पे आपको मिल जाएगा। बाकी चलो होप सो आपको यार वीडियो होप सो आपको यार वीडियो पसंद आया, पसंद आए तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।